अगर इनके भार्के जित्ता पर्टी के अंदर कन्वर्ट नहीं हुआ तो उसको जेल में डालना तो दस साल में अपनी आयक क्या थी अपने क्या अच्छिव कर रहे थे अगर इनके भार्के जित्ता पर्टी के अंदर कन्वर्ट नहीं हुआ तो उसको जेल में डालना अगर पार्टी में नहीं आया तो उसको जेल में डालना कि अधियूस्तान में कौमन होगा है लेकिन देश के राजधानी के बुख्य मंतरी जरीवाल ने यह सबूत करके दिखाया है देश के पधान मंतरी को लेकिन यह इलेक्ट्राल बॉंस क्या चीज़ है यह कैसी कितनी वड़ी चोरी है यह समझ में देश को नहीं आ रहा है मंगल सुत्र क्या चीज़ा है यह कितना जुट बोल रहे हैं यह देश के जिंता को समझ में नहीं आ रहा है तो दस साल में अपनी आय क्या थी अपन क्या अचीव कर रहे थे आज किसान देखो आज महिलाएं देखो आज बेरोजगार देखो आज हिंदुस्थान का इच एंड यह वरी रिलीजन यह वरी कैस्ट यह वरी बिजनेसमैन वह सो देश का प्रदाड़ित है तो उसके बाद में सेकंड पेज के आज सीटों के एलेक्शन हुआ है थार्ड पेज में 10 सीटों पे एलेक्शन हुआ है समाजबादी पार्टी से कोंग्रेस अलायंस में है और इतनी बंपर मेजारिटी इंडिया को बता रहा है कि देश के पंदानमंत्री उनका बनारस में भी उनका डिपाउजिट या बचेगा या नहीं बचेगा उसका भी कोई भरोसा नहीं है 1200 रुपए फ्री सिलंडर देते 1200 रुपए साल में 13,000-14,000 रुपए महलाओं के पास सिलंडर के रीफिल रेट वसूल करते हैं प्रैज पूशन अगर इस अद्रेक्ष नहीं रहते तो हिंदुस्तान मेडल के उपर 100-200 को तरफ पहुंच जाता था तो वो बात नहीं है आज अगर यह सिंदुस्तान पर महंगा ही देख्ये आज तेल का रेट का है तो यह देश के पदानमंत्री को समझ में आना चाहिए कि ये देश के पदान मंतरी तेकिंग रियल डिसीजन और नाट सो केजरिवाल इस दा गुड अट्विस्टेशन अलोवर इंडिया में केजरिवाल की तारिफ सारे देश के सारे राज्य करते है हम हर जोडो न्याय आतरा में पंद्रा राज्यों में फिर चुके है पंद्रा राज्यों में केजरिवाल का नाम लिया गया है तो वैसे आद्वी कुछ जेल में दालना ये अन्नेसरी आज देश का इंसान गरीब आदमी मेडियम आदमी जीने सकना बड़े-बड़े इंडस्रियलिस वालों के पास भी 500 करोड, 600 करोड, 100 करोड, 300 करोड, 50 करोड इस तरह से धन संपती वसुल करें ये सही हो सकता जा अगर ये 500 की नोट, 1000 की नोट चोरी हो चुके है वो भी गलत हो चुका है देश के अंदर राफल में इतना बड़ा फ्राड हुआ है ये भी सबूत है